हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम class 9 ncert maths के चैप्टर 10 के exercise 10.5 का question number 7 डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से इस video को स्टार्ट करते हैं और इस क्वेश्चन को इन डिटेल एक एक पॉइंट को अच्छे से SOLVE करते हैं, ठीक है। तो question number 7 में क्या दे रखा है, if diagonals of a cyclic quadrilateral are diameters of the circle through the vertices, uh, through the vertices of quadrilateral prove that it is a rectangle. कह क्या रहा है ये क्वेश्चन, ये मैं आपको बता देता हूँ। ये क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है एक सर्कल के अंदर एक क्वाड्रेटरल बनाइए, तो जब आप वो क्वाड्रेटरल बनाएंगे तो वो क्या बन जाएगा, साइक्लिक क्वाड्रेटरल। क्या बन जाएगा, साइक्लिक क्वाड्रेटरल, क्योंकि सर्कल के अंदर है। मैंने पहले भी आपको बताया ये सारी बातें। तो इसके बाद क्या कह रहा है कि इसमें एक चीज़ का आपको ख्याल करना है कि जो इसके डायमीटर्स हों, जो सॉरी जो इस क्वाड्रेटरल के जो डायगोनल्स हों, ये सर्कल का डायमीटर हो। मैंने क्या कहा कि साइक्लिक क्वाड्रेटरल के डायगोनल्स जो हो वो डायामीटर हो, डायमीटर हो किसका, सर्कल का डायमीटर ही साइक्लिक क्वाड्रेटरल का, साइक्लिक क्वाड्रेटरल का डायगोनल हो, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो फिगर आपको खुद से बनाना है। तो ये है आपका फिगर, <coughs> सॉरी ये है आपका फिगर। तो अब इसको कह रहा है कि रेक्टेंगल प्रूफ करिए। कैसे करेंगे इसको प्रूफ? सबसे इजी मेथड, पूरे एक्सरसाइज का सबसे इजी क्वेश्चन है। वैसे तो पूरी एक्सरसाइज काफ़ी इजी है। देखिए आपने एक थ्योरम पढ़ा है, angles in semi circle, semi circle, angles in semi circle are is 90 degree. आपने पढ़ रखा है कि सेमी सर्कल में जो भी एंगल्स बनेंगे वो 90 डिग्री के बनेंगे। तो बस आपका प्रूफ हो गया भाई, ये इतना था। देयरफॉर <coughs> सॉरी एंगल एबीसी, यहाँ पर मैं एंगल एबीसी इक्वल 90 डिग्री। तो जब आपने एक एंगल को 90 डिग्री प्रूव कर दिया तो इसी के हेल्प से सारे एंगल्स प्रूव हो जाएंगे। तो अब आपको सारे एंगल्स प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ से <coughs> सॉरी सिंपली ये लिख सकते हैं angle ABC equal angle B C D equal angle C D A, ये तो है A B C B C D C D A D A B <coughs> equal 90 degree. So all the angles are 90 degree. Therefore quadrilateral ABCD, cyclic quadrilateral ABCD is a rectangle. यही इतना था, प्रूव हो गया। तो आज के लिए बस इतना ही।